Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार। Doctor Baba Saheb Ambedkar open university की ओर से आयोजित इस आभासी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बीए द्वितीय तृतीय वर्ष के छात्रों के लिए उनके नवे प्रश्न पत्र, भारत की भाषाएँ भाग एक के प्रथम खंड को हम आजकल पढ़ रहे हैं, जिसमें भारत की विभिन्न भाषाओं के विषय में हम विस्तार से जानेंगे और यहीं से भाषा वैज्ञानिक अध्ययन की भी शुरुआत हो रही है। हम इकाई दो पर हैं, भारतीय भाषाएँ और भारोपीय परिवार पर। पिछली इकाई में हमने भारतीय भाषा माने विश्व के भाषा परिवार के विषय में जाना, भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से उनका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है ये हमने थोड़ा सा जाना था। आज उन भाषा परिवारों में से जो सबसे महत्वपूर्ण भाषा परिवार है, भारोपीय परिवार, भारोपीय भाषा परिवार, उस पर हम थोड़ी अधिक चर्चा करेंगे। इसी पर, भाषा परिवार में हमारी भाषा हिंदी भी आती है और जो भी प्रमुख भाषाएँ हम जानते हैं विश्व की, वो सभी इस भारोपीय परिवार से संबंध रखती है, इसलिए हम इसको विशेष रूप से जानेंगे। इस इकाई का उद्देश्य, इस अध्ययन का उद्देश्य भारोपीय भाषा परिवार का परिचय है अच्छी तरह से। उसमें वर, पुनः वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है, भारोपीय भाषा परिवार के अंतर्गत क्या वर्गीकरण है वो हम जानेंगे, और भारोपीय भाषा परिवार की जो प्रमुख भाषाएँ हैं उनका परिचय हम थोड़ा सा जानेंगे। मित्रों, पहले हम जानें कि भारोपीय भाषा परिवार से तात्पर्य क्या है। तो भारोपीय ये जो शब्द बना है वो भारत यूरोपीय, इन दोनों को मिला करके भारोपीय बना है। और भारत, जब हम भारत कहते हैं तो उसका मतलब आज जो हमारा भारत देश है भौगोलिक सीमा के साथ, वही नहीं, उस पूरे भारतीय उपमहाद्वीप की बात होती है। मतलब जब हम भारत कहते हैं तो उसमें पाकिस्तान, आज का पाकिस्तान, आज का बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, माने हमारे जो पड़ोसी देश हैं, जो पूरा एक साउथ एशिया जिसको दक्षिण भारत, दक्षिण एशिया कहते हैं, वो पूरा समूह, पूरा क्षेत्र सम्मिलित हो जाता है। तो भारत से तात्पर्य भारतीय उपमहाद्वीप है, जिसकी प्रमुख भाषाएँ निश्चित रूप से भारत की अधिकतर भाषाएँ हैं, संस्कृत, हिंदी, गुजराती, मराठी, बांग्ला, पंजाबी, मैथिली आदि आदि बहुत सारी भाषाएँ वो सब इसमें आती हैं। यूरोप की जो प्रमुख भाषाएँ हैं, लैटिन, ग्रीक, ग्री, जर्मनी, जर्मन, अंग्रेजी, फ्रेंच, स्पेनिश, रूसी आदि आदि, जो भी यूरोपीय भाषाओं के विषय में आप भाषाओं का नाम ले सकते हैं, वो लगभग सभी, लगभग सभी यूरोप माने इसी भारोपीय भाषा परिवार में आती हैं। तो ये भारोपीय भाषा परिवार है। आ, मित्रों, इसका वर्गीकरण जब भारोपीय भाषा परिवार का हम अध्ययन करने चाहते हैं तो इस अध्ययन की सुविधा के लिए इसको फिर से दो भागों में, मोटे भागों में बांटा है, केंटुम और सतम। इसको याद रखिएगा, आगे बहुत काम आएगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में भी केंटुम और सतम इसको लेकर प्रश्न काफी होते हैं, तो इस, इन दो शब्दों को आप जरूर याद रखिए, केंटुम और सतम। भारोपीय भाष-, भाषा परिवार का प्रमुख दो विभाजन है, केंटुम और सतम के रूप में। अब केंटुम का क्या मतलब है, तो केंटुम जो है वो लैटिन भाषा का शब्द है सौ के लिए। सौ को लैटिन भाषा में केंटुम कहते थे, पुरानी लैटिन, लैटिन भाषा में। और उसी जिन जिन भाषाओं में सौ के लिए केंटुम से मिलता जुलता शब्द है उनको सबको एक साथ रखा गया और उनको कहा गया केंटुम समूह की भाषाएं। और इसमें निश्चित रूप से यूरोप की आधुनिक भाषाएं जो हैं, अधिकतर यूरोप की जो आधुनिक भाषाएं हैं वो इस समूह में आती हैं। इसी तरह से सतम जो है वो अवेस्ता का शब्द है। अवेस्ता फारसी का एक पुराना रूप है, तो उस अवेस्ता का शब्द है सतम सौ के लिए। और जिन भाषाओं में सौ की संख्या के लिए सतम जैसे, सतम से मिलते जुलते शब्द हैं उनको इस समूह में रखा गया है। और इसमें मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप की भाषाएं आती हैं। तो जो भारोपीय कहा, जो भारत और यूरोप ये दोनों को मिलाकर के बना, उसी तरह से उसी आधार पर ये वर्गीकरण किया गया केंटुम और सतम। और यूरोप की भाषाएं जो जिनमें सौ के लिए केंटुम से मिलते जुलते शब्द हैं उनको एक साथ रखा गया केंटुम भाषा समूह में, और जो जिनमें सौ के लिए सतम से मिलते जुलते शब्द हैं उनको एक साथ रखा गया सतम भाषा समूह में, जो कि भारतीय उपमहाद्वीप की भाषाएं हैं अधिकतर। अब ये वर्गीकरण फिर और अधिक घना होता है, है ना। भारोपीय परिवार का केंटुम और सतम जो अभी बताया हमने, केंटुम और सतम दो भागों में विभाजन है। अब केंटुम में भी चार ग्रुप बनते हैं, चार समूह बनते हैं, केल्टिक, जर्मनिक, इटैलिक और ग्रीक। मित्रों, आप परेशान मत होइए इतना अधिक देख करके, आप सब इन सब भाषाओं के विषय में पहले से जानते हैं, बस आपको ध्यान रखना होगा कि किस समूह में कौन सी भाषाएं आती हैं। जो केल्टिक भाषा है वो मध्य यूरोप में मुख्य रूप से बोली जाती है, और इंग्लैंड, अंग्रेजी तो दूसरी, अंग्रेजी जर्मनिक ग्रुप समूह में आती है, लेकिन केल्टिक में आयरलैंड और वेल्स वॉल क्षेत्र की वेल्श भाषा और आयरिश भाषा वो केल्टिक समूह में आती है। इसके अलावा फ्रेंच भी केल्टिक समूह में आती है।
जर्मनिक में जो दो प्रमुख भाषाएँ हैं वो है जर्मनी और जर्मन और अंग्रेज़ी। ये दो जो हम जानते हैं भाषाएँ प्रमुख रूप से ये दोनों जर्मनिक समूह में आती हैं। इटैलिक में ग्रीक सॉरी लैटिन आती है, जो सबसे सर्वप्रमुख बात, जिस तरह से भारत के लिए संस्कृत एक शास्त्रीय भाषा है, क्लासिकल लैंग्वेज जिसको कहते हैं, उसी तरह से यूरोप में ग्रीक और लैटिन क्लासिकल लैंग्वेज है। तो लैटिन जो है वो इस इटैलिक ग्रुप से संबद्ध रखती, संबंध रखती है। और अभी आधुनिक भाषा में इटली की भाषा इस ग्रुप में आती है। इसके अलावा और दूसरी स्पेनिश, पोर्चुगीज़, ये सब भाषाएँ भी इसी इटैलिक ग्रुप में आती हैं। ग्रीक जो चौथा है वो तो नाम से ही साफ जाहिर होता है कि ग्रीक देश की, ग्रीस देश की भाषा है। प्राचीन समय में भी इसको ग्रीक कहते थे, तब उसका थोड़ा सा स्वरूप अलग था, आज थोड़ा सा स्वरूप अलग है, लेकिन अब वो ग्रीक भाषा ही है। ग्रीक काफ़ी उन्नत भाषा है जो प्राचीन महाकाव्य मिलते हैं, ओडे, ओडिसी और इलियड, होमर कवि का लिखा हुआ, वो ग्रीक भाषा में ही लिखा हुआ है। और जो महत्वपूर्ण दार्शनिक हुए हैं, प्लेटो, सुकरात इत्यादि इत्यादि, वो सभी लगभग सभी ग्रीक भाषा में उन्होंने अपना काम किया है। तो ग्रीक बहुत महत्वपूर्ण समूह है केंटुम के लिए। जब हम सतम में आते हैं तो इसमें भी चार है, अल्बेनियन, आर्मेनियन, बाल्टोस्लाविक और भारत ईरानी। तो अल्बेनियन जो है, अल्बेनिया की भाषा है, अल्बेनिया एक यूरोप में एक जगह है, वहाँ पे ये भाषा बोली जाती है। फिर आर्मेनियन जो है वो तुर्की, टर्की देश जो है, यूरोप का टर्की देश, उस देश के आसपास बोली जाने वाली जो भाषा है वो आर्मेनियन में पूर्वी यूरोप की जो भाषाएँ हैं वो इस समूह में आती हैं। फिर बाल्टोस्लाविक एक महत्वपूर्ण ग्रुप है जिसमें कि काफ़ी भाषाएँ आती है, रूसी, लाटविया, लिथुआनियन, ये सारी भाषाएँ जो पहले सोवियत संघ के में शामिल जो देश थे अब आज अलग हो गए हैं, रूस से अलग हो गए हैं, रशिया से अलग हो गए हैं, उन देशों की लगभग सभी देशों की भाषाएँ इसमें आती हैं। बाल्टिक, उनके बाल्टोस्लाविक जैसा क्या दो नाम हैं, दो शब्द हैं इसमें, तो एक बाल्टिक समूह है, एक स्लाविक समूह है। स्लाविक समूह की प्रमुख भाषा रूसी है और बाल्टिक समूह में लिथुआनिया और ये लाटविया आदि आती है।
चेक भाषा जो एक महत्वपूर्ण भाषा है, पोलिश भाषा एक महत्वपूर्ण भाषा है, स्लाविक भाषा एक महत्वपूर्ण भाषा है, वो स्लाव, स्लाविक ग्रुप में आती है। तो बाल्टो स्लाविक ग्रुप में भी यूरोप के महत्वपूर्ण, खासकर इधर पूर्वी, उत्तरी पूर्वी यूरोप के काफ़ी देशों की भाषाएँ इसमें आती हैं। फिर आता है भारत ईरानी, जो कि हमसे संबंधित है। तो इसमें ये जो समूह है वो भारत और ईरान मुख्य रूप से, जैसा नाम से ही स्पष्ट है, इस समूह के, इस जगह की, इस भौगोलिक क्षेत्र की जो भाषाएँ हैं वो सारी भाषाएँ इस समूह में आती हैं। तो भारत और ईरानी दो इसका इसका जैसे कि बाल्टो स्लाविक में दो है और बाल्टिक एक ग्रुप हो गया, स्लाविक एक ग्रुप हो गया, उसी तरह से भारत ईरानी में भारत भारत की भाषाएँ, भारतीय आर्य भाषाएँ जिसको हम मुख्य रूप से कहेंगे, वो इसी समूह में आएगी। और फिर ईरानी, ईरान की जो भाषा है मुख्य रूप से फारसी भाषा, वो इसमें आएगी। अब हम देख लें कि भारोपीय परिवार की विशेषताएँ क्या-क्या हैं। तो इस समूह की जो इसकी विशेषताएँ हैं मित्रों, ये सबसे बड़ी बात है कि इस सब जो विश्व का सबसे बड़ा हिस्सा है उसमें सबसे बड़े भूभाग में इसकी भाषाएँ, जो भाषाएँ बोली जाती हैं वो सब भारोपीय भाषा परिवार में सम्मिलित हैं। तो भारोपीय भाषा परिवार की भाषाएँ विश्व के विशालतम भूभाग में बोली जाने वाली भाषाएँ हैं, ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है। फिर अन्य परिवारों की तुलना में इसमें बोलियों की संख्या भी बहुत अधिक है। मतलब भाषाएँ तो हैं ही भाषाएँ, और फिर उसके बाद बोलियाँ, तो बहुत विविधता है, है ना। एक आप जानते हैं जैसे हिंदी मुख्य भाषा है और उसके साथ कितनी सारी बोलियाँ लगी हुई हैं। एक अगर हिंदी के संदर्भ में बात की जाए तो हर क्षेत्र की, हर प्रदेश की अपनी अपनी एक खास तरीके की बोली बन जाती है हिंदी की। हैदराबाद की अलग होगी, मुंबई की अलग होगी, दक्षिण तमिलनाडु में अगर हिंदी बोलते हैं तो वो कुछ अलग ढंग से बोलते हैं, उसको अलग ही बोली हो जाती है। उसके अलावा बोलियों में हम कहें तो रा, जो राजस्थान के छोटे छोटे इलाकों की बोलियां हैं वो भी सब हिंदी की बोलियां ही कहलाती हैं। तो उस तरह से मारवाड़ी हो गई या मेवाती हो गई या इस तरह की बहुत सारी बोलियां हैं जो कि अंततः वो हिंदी में सम्मिलित हो जाती है। तो इसी तरह से ये तो हिंदी का उदाहरण हुआ। अन्य जो भाषाएं हैं उनमें भी, यहाँ तक कि अंग्रेज़ी में भी बहुत सारे उसके ये बनते हैं, उसके बहुत सारे सब डिवीज़न कह सकते हैं, या वो क्षेत्र के अनुसार उसमें विविधता आती है, तो वो बोलियां बनती हैं। तो बहुत सारी बोलियां और भाषाएँ हैं जो कि इतनी विविधता अन्य क्षेत्र, अन्य भाषा परिवारों में नहीं मिलती है। साहित्य रचना के क्षेत्र में भी हम देखें तो ये इसमें सबसे ज़्यादा साहित्य रचना हुई है। इस परिवार की जो भाषाएँ हैं उसमें साहित्य रचना सबसे ज़्यादा हुई है और इसके साथ ही अध्ययन भी इसी समूह की भाषा का सबसे ज़्यादा हुआ है। वस्तुतः भाषा विज्ञान का जो आरंभ हुआ वो ही तुलनात्मक भाषा विज्ञान, पहले इसको तुलनात्मक भाषा विज्ञान ही कहा जाता था, क्योंकि भाषाओं की आपस में जब तुलना हुई तब विद्वानों को समझ में आया कि कैसे जो है भाषाएँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। पहले ये समझ नहीं थी, सबको लगता था कि सब भाषाएँ बिल्कुल अलग-अलग हैं, लेकिन जो विकास क्रम होता है, विकास का, का जो सिद्धांत है, उसमें ये बात उतनी समझ में नहीं आने वाली थी कि कैसे अलग इतनी अलग-अलग भाषाएँ बनी। तो फिर जब उन्होंने तुलना की दो भाषाओं की, और ख़ास करके मित्रों संस्कृत और अवेस्ता, संस्कृत और जो फारसी मैंने बताया था, फारसी भाषा है उसकी जो पुराना पुराना रूप है अवेस्ता, सतम जिसका शब्द है, तो इसका इसकी इन दोनों की तुलना की गई तो देखा कि बहुत ज़्यादा मिलती हुई है, बहुत ज़्यादा। अब सतम और शतम को ही लीजिए, संस्कृत में सौ के लिए शतम शब्द है, उसमें सतम है, कितना कम फर्क है। यहाँ पर भी संस्कृत बोलने वाले भी अगर उच्चारण अच्छी तरह से न करें तो वो सतम बोल सकते हैं। तो शतम और सतम में बहुत कम फर्क है उच्चारण में। तो इसी तरह से ये तो एक उदाहरण है, बहुत ज़्यादा बहुत सारे शब्द हैं जो बिल्कुल एक जैसे दिखाई पड़ते हैं। आप आपके जो अध्ययन सामग्री आपको उपलब्ध हुई है उसमें भी शब्दों की एक सूची दी गई है, उसमें भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे, जैसे मातृ शब्द है, संस्कृत में मातृ शब्द है, हिंदी में माता हो गया है जो कि, और उसी तरह से अंग्रेजी में मदर हुआ है। तो ये देखिए ना, कहीं ना कहीं मिलते जुलते शब्द है। मादा या मा मादर, ये ये सब जो ये मादर जो है फारसी का शब्द है, तो ये सारे शब्द एकदम मिलते हुए हैं। तो बहुत पूरी सूची अगर हम निकालें तो संबंधों के जो संबंधों के लिए प्रयुक्त होने वाले शब्द हैं, इसके अलावा और भी जो दैनिक दैनंदिन की उपयोग की वस्तु है जो प्राचीन काल से अब तक चली आ रही हैं, ऐसे जो सामान हम इस्तेमाल करते हैं, जो आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाले साधन हैं, वो सब लगभग सारी भाषाओं में मिलते जुलते शब्द हैं। तो इसके आधार पर विद्वानों का एक माने एक निर्णय हुआ, एक उनको एक समझ उनकी बनी कि ज़रूर ये किसी एक भाषा से सब अलग-अलग हुई हैं, और एक, एक सिद्धांत इस प्रकार का बना कि कोई एक भा, मूल भारोपीय भाषा थी, उस मूल भारोपीय भाषा को बोलने वाले लोग कहीं मध्य एशिया और यूरोप में कहीं पर रहते थे, मतलब वो बहुत, वो विवादास्पद है सारा उनका रहना और उनका फिर कैसे वो निकल करके आए, किन किन रास्तों से आए, वो सारा विवादास्पद है, काफ़ी लंबा अध्ययन का विषय है। लेकिन हम मूल रूप से भी समझें तो ये एक स, एक समझ बनी कि मूल भारोपीय भाषा एक है और उससे फिर निकल करके लोग जैसे जैसे मानव जाति फैलती गई, मानव समूह फैलते गए, तो कुछ उधर पश्चिमी यूरोप की तरफ चले गए, कुछ पूर्व की ओर एशिया की तरफ आए, भारत की ओर आए, तो इस तरह से वो अलग होते गए और उनकी भाषाएँ परिवर्तित होते होते अब इतनी अलग दिखाई पड़ती हैं। लेकिन वो सब माने अंग्रेजी और हिंदी दोनों का मूल कहीं अगर हम जाएं, पूर्वज की ओर जाएं, भाषा के पूर्वज की ओर जाएं, तो वो कहीं एक निकलता है मूल भारोपीय भाषा में। तो इस तरह से ये विभाजन, ये भाषाओं का विकास क्रम है। बहुत रोचक ये अध्ययन है, आप पढ़ेंगे तो। तो इसमें इस तरह से ये भाषाएं बनी। तो तुल, तुलनात्मक जब अवेस्ता और संस्कृत की तुलना हुई और ये समझ में आया कि इनमें समानता है, तो उसी आधार पर ये जो परिवार का विभाजन भी हुआ, जो परिवार बनाए, कहा परिवार, तो परिवार क्यों कहा, परिवार में कौन कौन होता है, माँ, भाई, बहन। तो इस तरह से जो मूल भारोपी भाषा है वो माँ हुई। जैसे या तो हम आज भी कहते हैं कि संस्कृत भारतीय भाषाओं की, आधुनिक भारतीय भाषाओं की, आधुनिक आर्य भारतीय भारतीय आर्य भाषाओं की जननी है। तो माने जननी माँ, तो माँ है और हिंदी, गुजराती, बंगला, मराठी इत्यादि इत्यादि जो भाषाएं हैं वो आपस में बहनें हैं। तो ये पारिवारिक संबंध भाषाओं के बीच में स्थिर हुआ और उसी आधार पर ये पारिवारिक वर्गीकरण हुआ। इसी को ऐतिहासिक वर्गीकरण का भी नाम भाषा विज्ञान में दिया गया है कि मैंने इतिहास भाषा का क्या रहा है, किस प्रकार उनका विकास क्रम रहा है और उसके आधार पर उन भाषाओं को अलग-अलग समूहों में बांटा गया और उनको परिवार का नाम दिया गया। तो ये शुरुआत इसी भारोपीय परिवार की भाषाओं के तुलनात्मक अध्ययन से हुई। तो अभी भी, आज भी जो सब सर्वाधिक विश्लेषित भाषाएं हैं, भाषाओं को समझने के लिए जिन भाषाओं का सर्वाधिक अध्ययन हुआ है वो इसी भारोपीय परिवार की भाषाओं का ही हुआ है। अन्य अन्य जो भाष परिवार हैं उनकी कम ही भाषाओं का उतना अध्ययन हुआ है। कुछ तो बिल्कुल अभी अछूती ही पड़ी हुई हैं। जैसे अफ्रीका के जो तमाम भाषाएं हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा अध्ययन नहीं हुआ है। अमेरिका में सौ से अधिक भा, भाषाएं हैं जिनका कि लगभग अध्ययन लगभग न के बराबर है। तो इस तरह से जो प्रमुख भाषाएँ हैं, विश्व की प्रमुख भाषाएँ कहा, कही जा सकती हैं। अब वो चाहे बोलने वाले की संख्या के आधार पर क्या कहा जाए, अध्ययन की गई है इसके आधार पर कहा जाए, या साहित्य रचना हुई है इसके आधार पर कहा जाए, तो वो भारोपीय परिवार की भाषाएँ हैं। फिर जब हम अध्ययन की बात करते हैं तो विद्वानों की बात करें जो भाषा वैज्ञानिक अध्ययन करने वाले वैज्ञानिक हुए हैं, वो भी सब इसी भाषा परिवार से हैं। मतलब जो अध्ययन करने वाले हैं वो भी इसी परिवार के हैं। जैसे कि पाणिनि, भर्तृहरि, सास्योर बहुत बड़ा भाषा वैज्ञानिक था, ब्लूमफील्ड, चॉम्स्की और भी बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं। और इन सभी विद्वानों की जो भाषा, मूल भाषा थी, वो ये भारोपीय परिवारों में से ही थी। जैसे कि पाणिनि और भर्तृहरि की तो संस्कृति, संस्कृत थी। सास्योर मूलतः स्वीडन का था जहाँ तक मुझे याद है, तो स्वीडिश भाषा भाषा थी, वो भी भारोपीय परिवार की भाषा है। मेरे ख्याल में केल्टिक ग्रुप की होगी या <clears throat> आ, लेकिन माने भारोपीय परिवार की है। तो भारोपीय परिवार की विशेषता यही यही है कि उसमें सबसे ज़्यादा बोलने वाले हैं उस उस भाषा को, उस भारोपीय परिवार की भाषाओं को बोलने वाले लोग सबसे ज़्यादा हैं, सबसे बड़े भूभाग पर फैली हुई है और बहुत ज़्यादा भाषाओं और बोलियों की संख्या है। फिर साहित्य की रचना का क्षेत्र हो, तुलनात्मक अध्ययन का क्षेत्र हो और बड़े विद्वानों का की भाषा हो, तो वो सब इसी भाषा परिवार से आते हैं। इसीलिए ये भारोपीय परिवार, भाषा परिवार बहुत महत्वपूर्ण है। और उसमें भी हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है वो जो अंतिम हमने बताया इस क्रम में भारत ईरानी, जिसमें कि हमारे भारत की भाषाएं आती, भारतीय आर्य भाषाएं और संस्कृत आती हैं, तो वो सबसे महत्वपूर्ण हमारे लिए है, जिसका अध्ययन हम आगे की कक्षा में थोड़ा विस्तार से करेंगे। मित्रों, आप अगर भाषा परिवार के विषय में, भारोपीय भाषा परिवार के विषय में अधिक जानना चाहते हैं तो आप इन उस पर जा सकते हैं, इन वेबसाइट्स पर, और इसमें काफ़ी अच्छी जानकारी दी हुई है। स्कॉट बज में भी काफ़ी विस्तृत आपको जानकारी मिलेगी भाषा, भारोपीय भाषा परिवार के विषय में, और भारत डिस्कवरी डॉट ऑर्ग पर भी काफ़ी सारी जानकारी मिली है। तो आप इन संदर्भ सूचियों का उपयोग करके अपने ज्ञान को और बढ़ा सकते हैं। आज की कक्षा बस यहाँ तक। धन्यवाद।
यः परमं तपः।